बाजपा की राश्टी उपाद्देक्ष श्याम जाजू आज इंदोर में मोजूद हैं MP News ने उनसे बात की किस तरह से आगे बाजपा की रणनीती चुनाओं को लेकर होगी हाल ही में गुजरात में चुनाओं हैं और हिमाचल में हो चुका हैं मद्दान इसे में जो नोडबंदी का एक मुद्दा उठादा साल बर बाद जिसको लेकर राजनीती पिछले दिनों तेज हो गई थी क्या कहते हैं कि जो दो चुनाओं हैं उनके प्रणाम किस तरह से रहेंगे महाराष्टर में हम नंबर वन पार्टी बन गए के हर्याना में हम چार के 47 बने कश्मीर में हम राज कर रहें गोवाः क्रिष्चन बहुल होते हुए हम वहाँ पर राज कर रहे असाम जैसे नौर्थिश के स्टेट में हम त्रिपृर्थ मिजॉरिटी में आये हैं। उत्तर पूदेश में हम जीते हैं। उत्तरा खन में हम 57 सिटे जीत कर आये है। यह सब य impres दर्शाता है कि मोदी जी देश के सरवस्ति परशन लोक प्रियनेता हैं। लोगों का उन पर बरोसा है और उन्होंने जिस प्रकार के कदम उठा है साड़े तिन साल में उसकी जो उपलब दिया है लोगों को बहुत अप्रिचेट करते हैं आपने नोडबंदी की में बात करूँगा नोडबंदी को कड़वी दवा बताया है जिसको लेकर जनता में भी नाराजगी है वही राजनितिक दल भी इसको मुद्दा बना रहे हैं क्या मानते हैं आपके जो आगामी चुना हुआ है उसके दोरान नोडबंदी से कुछ नुकसान हुआ क्योंकि सीधे तोरपा नोडबंदी का जो मुद्दा है वो जनता से जुड़ा हुआ है और जनता में इसकी नाराज की साब दिखाई ले रहे नोडबंदी के बाद ही तो स्वार्थ के कारण ये निर्णे नहीं किया देश का व्यापक इंट्रेस्ट को ध्यान में रखते हुए ये निर्णे किया है मोदी जी की नियत साफ है लोगों का उन पर बरोसा है इसलिए लोगों ने दिक्कत होने के बावजूद इस निर्णे में मोदी जी का और पार्ट जिसे स्थितिया निर्मित हो या गुडबाजी की रफ्वाटी किस तरह की तज्ञार की दियारिया है मध्यपरदेश भारतियों, जनता पर्टी का पुराना गड है हमारा केडर देश में कही अनुशासित केडर हमारा है तो comparatively मद्यप्रदेश का सबसे strong है कुशे अब आउ ठाकरे जैसे नेताओं ने यहां का संगटन खड़ा किया है जब हम कही भी सत्ता पे नहीं आते थे तब भी हम मद्यप्रदेश में सत्ता में आते थे अभी तो गए 15 साल में हमें performance का इसा मोका मिला है और लोगों ने यह देखा है तो सब भी जहां जहां भी चुना हुए हमने मद्यप्रदेश में भी जीते है performance के आदार पर जीते है अब तो केंदर में हमारी सरकार है और राज्य में हमारी सरकार है दोनों के आदार पर लोग विकास देख रहे है मध्यप्रदेश में बहुत अच्छा काम गए 15 साल में खड़ा हुआ है मध्यप्रदेश में बहुत अच्छा काम गए 15 साल में खड़ा हुआ है तो भाजपा के राश्री अद्ध्यक्ष हैं, अमिश शाह उनके बेटे पर जो आरोप लगाया जा रहे हैं, उसको लेकर कहीं ने कहीं विवाद बने रहते हैं, कहीं ने कहीं जो भाजपा है, उससे सवाल पूछे जाते हैं, तो आप क्या कहना चाहेंगे? हमारे मन में बिल्कुल संकोच नहीं है, एक परसेंट भी जय शाहा की और हमी चार्जी की कोई गलती नहीं है, अगर कोई गलती होती तो सो करोड का दावा हम नहीं ठोक सकते थे, हमने वो ठोक कर बता दिया है, जल्दी दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा, केवल आरो किस तरी की रंड़नीती बना रही है मर्द प्रदेश में जो चुनावी हला है वो बोलने को लेकर और चुनाओ आगामी जो है उसको निप्ताने को लेकर किस तरी की अंधरूनी तयारे की 2019 की पूरे देश में हमारी तयारी चल रही है, भारतिय जनता पार्टी यह कोई चुनावी पार्टी नहीं है, हम साल भर काम करने वाले एक्टिव लोगों की पार्टी है, इसलिए हमारे सभी कारेकरम और प्रोग्राम्स में पार्टी की आगे की धारणा और तयार होती है, रूलिंग पार्टी बन गए तो सरकार चलाएगी वो पार्टी है जिसा नहीं है, हमारा केडर अलग से काम करता है, तो निचीत रूप से हमारी अच्छी तयारीया चल रही है और लोगों का समर्थन बढ़ रहा है। पार्टी रातित सिंधिया भाजपा के सामने चुनोती की रूप में सामने आने वाले हैं, जिस चुनोती को जो पार्टी है वो स्विकार करने को तयार है, तो यह आने वाले समय में देखना होगा कि अब जो पार्टी के राजनेतिक रंग है वो किस और जाता है, कैमरा परस